अगर आपने अभी तक हमारे चैनल Brijkanya को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए और साथ में ही घंटी के निशान को दबाएँ।
दोस्तों, कीर्तन और आरती में ताली बजाना हमारी धार्मिक मान्यता है। हम जब भी किसी मंदिर में जाते हैं या जब भी हमारे घर में पूजा होती है तो कीर्तन और आरती में हम ताली ज़रूर बजाते हैं। आखिर कीर्तन और आरती में ताली क्यों बजाते हैं? कीर्तन और आरती में ताली बजाने का क्या महत्व है? अगर ऐसे ही सवाल आपके मन में भी अक्सर आते हैं तो यहाँ हम आपको बता रहे हैं कीर्तन और आरती में ताली बजाने के धार्मिक और वैज्ञानिक महत्व। कीर्तन और आरती में ताली बजाने का धार्मिक महत्व हमारे देश में प्राचीन काल से मंदिरों में पूजा, आरती, भजन कीर्तन आदि में ताली बजाने की परंपरा रही है। चाहे हमारे घर में पूजा हो रही हो या हम किसी मंदिर में गए हों, भजन कीर्तन व आरती शुरू होते ही हम सब एक साथ मिलकर ताली बजाते हैं। हम सब ऐसा इसलिए करते हैं क्योंकि हम अपने पूर्वजों को ऐसा करते देखते आए हैं। हमारे देश में प्राचीन काल से ऐसी मान्यता है कि ताली बजाकर प्रभु का नाम भजने से सारे पाप दूर हो जाते हैं। ताली बजाने को सहज योग माना जाता है। अगर आप नियमित रूप से रोजाना ऐसा करते हैं तो फिर आपको हठ योग की आवश्यकता नहीं है। कीर्तन और आरती में ताली बजाने का वैज्ञानिक महत्व ये है दोस्तों, डॉक्टर्स का कहना है कि हमारे हाथों में एक्यूप्रेशर पॉइंट्स अधिक होते हैं। ताली बजाने के दौरान हथेलियों के एक्यूप्रेशर पॉइंट्स पर अच्छा दबाव पड़ता है, जिससे हृदय रोग, फेफड़ों की बीमारियाँ जैसे अनेक रोगों में लाभ पहुँचता है और शरीर निरोगी बनता है। ताली बजाना एक तरह का व्यायाम है। इससे रक्त संचार की रुकावट दूर होती है और रक्त का शुद्धिकरण होता है। स्वस्थ और निरोगी रहने के लिए भी ताली बजाना फायदेमंद है, इसलिए आप भी कीर्तन और आरती में ताली बजाने को अपना रोज का नियम बना लें। इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी, ऊर्जा मिलेगी और आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे। देवी देवताओं का पूजन करने से दुख दर्द दूर होते हैं, साथ ही शांति भी मिलती है। इसी कारण से पुराने समय से ही पूजन की परंपरा चली आ रही है। जिन घरों में हर रोज पूजा की जाती है वहां का वातावरण सकारात्मक यानी कि पॉजिटिव और पवित्र रहता है। दरिद्रता दूर रहती है। दीपक और अगरबत्ती के धुएं से स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाने वाले सूक्ष्म कीटाणु भी मर जाते हैं। शास्त्रों के अनुसार पूजन के लिए कई आवश्यक नियम बताए गए हैं। इन नियमों का पालन करते हुए पूजा करने पर श्रेष्ठ फल प्राप्त होता है। महालक्ष्मी सहित सभी देवी देवताओं की कृपा भी प्राप्त होती है। चलिए आपको बताते हैं कुछ ऐसे नियम जो कि घर के मंदिर में पूजा करते समय ध्यान में रखने चाहिए।
सभी प्रकार की पूजा में चावल विशेष रूप से चढ़ाए जाते हैं। पूजन के लिए ऐसे चावल का उपयोग करना चाहिए जो अखंडित हो, यानी कि कहीं से भी टूटे हुए ना हो। चावल चढ़ाने से पहले इन्हें हल्दी से पीला करना बहुत शुभ माना गया है। इसके लिए थोड़े से पानी में हल्दी घोल लें और उस घोल में चावल को डुबोकर पीला किया जा सकता है। पूजन में पान का पत्ता भी रखना चाहिए। ध्यान रहे, पान के पत्ते के साथ इलायची, लौंग, गुलकंद आदि भी चढ़ाना चाहिए। पूरा बना हुआ पान चढ़ाएँगे तो श्रेष्ठ रहेगा। पूजन कर्म में इस बात का विशेष ध्यान रखें कि पूजा के बीच में दीपक बुझना नहीं चाहिए। ऐसा होने पर पूजा का पूर्ण फल प्राप्त नहीं हो पाता है। किसी भी भगवान के पूजन में उनका आवाहन यानी कि आमंत्रित करना, उन्हें ध्यान करना, आसन देना, स्नान करवाना, धूप दीप जलाना, अक्षत यानी कि चावल, कुमकुम, चंदन, पुष्प यानी कि फूल, प्रसाद आदि अनिवार्य रूप से होना चाहिए। देवी देवताओं को हार, फूल, पत्तियाँ आदि अर्पित करने से पहले एक बार साफ पानी से अवश्य धो लेना चाहिए। भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए पीले रंग का रेशमी कपड़ा चढ़ाना चाहिए। माता दुर्गा, सूर्यदेव व श्री गणेश को प्रसन्न करने के लिए लाल रंग का, भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए सफेद वस्त्र अर्पित करना चाहिए। किसी भी प्रकार के पूजन में कुल देवता, कुल देवी, घर के वास्तु देवता, ग्राम देवता आदि का ध्यान करना भी आवश्यक है। इन सभी का पूजन भी करना चाहिए। पूजन में हम जिस आसन पर बैठते हैं उसे पैरों से इधर-उधर खिसकाना नहीं चाहिए। आसन को हाथों से ही खिसकाना चाहिए। अगर आप प्रतिदिन घी का एक दीपक भी घर में जलाएँगे तो घर के कई वास्तु दोष भी दूर हो जाएँगे। सूर्य, गणेश, दुर्गा, शिव और विष्णु ये पंचदेव कहलाते हैं। इनकी पूजा सभी कार्यों में अनिवार्य रूप से की जानी चाहिए। प्रतिदिन पूजा करते समय इन पंचदेव का ध्यान करना चाहिए। इससे लक्ष्मी कृपा और समृद्धि प्राप्त होती है। तुलसी के पत्तों को 11 दिनों तक बासी नहीं माना जाता है। इसकी पत्तियों पर हर रोज जल छिड़क कर फिर से भगवान को अर्पित किया जा सकता है। दीपक हमेशा भगवान की प्रतिमा के ठीक सामने लगाना चाहिए। कभी-कभी भगवान की प्रतिमा के सामने दीपक ना लगाकर इधर-उधर लगा दिया जाता है, जबकि ये सही नहीं है। घी के दीपक के लिए सफेद रुई की बत्ती उपयोग की जानी चाहिए, जबकि तेल के दीपक के लिए लाल धागे की बत्ती श्रेष्ठ बताई गई है।
पूजन में कभी भी खंडित दीपक नहीं जलाना चाहिए। धार्मिक कार्यों में खंडित सामग्री शुभ नहीं मानी जाती है। शिव जी को बिल्व पत्र अवश्य चढ़ाएँ और किसी भी पूजन में मनोकामना की सफलता के लिए अपनी इच्छा के अनुसार भगवान को दक्षिणा अवश्य चढ़ानी चाहिए, दान करना चाहिए। दक्षिणा अर्पित करते समय अपने दोषों को छोड़ने का संकल्प भी लेना चाहिए। दोषों को जल्दी से जल्दी छोड़ने पर मनोकामनाएँ अवश्य पूर्ण होगी। भगवान सूर्य की सात, श्री गणेश की तीन, विष्णु जी की चार और शिव जी की आधी परिक्रमा करनी चाहिए। घर में या मंदिर में जब भी कोई विशेष पूजा करे तो अपने इष्ट देव के साथ ही स्वास्तिक कलश, नवग्रह देवता, पंचलोकपाल, षोडश मातृका, सप्त मातृका का पूजन भी अनिवार्य रूप से किया जाना चाहिए। इन सभी की पूरी जानकारी किसी पंडित से भी आप प्राप्त कर सकते हैं। विशेष पूजन पंडित की मदद से ही करवाने चाहिए ताकि पूजा विधिवत हो सके। घर में पूजन स्थल के ऊपर कोई कबाड़ या भारी चीज नहीं रखनी चाहिए। भगवान शिव को हल्दी नहीं चढ़ाना चाहिए और ना ही शंख से जल चढ़ाना चाहिए। पूजन स्थल पर पवित्रता का ध्यान रखें। चप्पल या जूते पहनकर किसी मंदिर में या घर के पूजा घर में प्रवेश नहीं करना चाहिए। चमड़े का बेल्ट या पर्स अपने पास रखकर पूजा ना करें। अगर आप पूजा कर रहे हैं तो चमड़े की जो भी आपके पास आइटम है उसे पूजा घर से बाहर ही छोड़ दें। पूजन स्थल पर कचरा इत्यादि जमा ना होने दें। दोस्तों, ये छोटी-छोटी बातें हैं, अगर आप इनका ध्यान रखेंगे तो आपको पूजा का फल प्राप्त होगा। साथ ही दोस्तों, मैं आपको बता दूँ कि मैंने आपको इस वीडियो में बताया था कि दीपक जो है पूजा के बीच में बुझना नहीं चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है किसी कारणवश, वैसे तो दोस्तों आपको पूरा ख्याल रखना चाहिए क्योंकि इससे आपकी पूजा भंग होती है, पूजा का पूरा फल आपको प्राप्त नहीं होगा। लेकिन अगर फिर भी किसी कारणवश दीपक जो है बुझ जाता है तो ऐसे में आप दीपक को दोबारा से उजागर कर लें, दोबारा से प्रज्वलित कर लें और साथ ही भगवान से क्षमा मांग लें और उसके बाद ही अपनी पूजा को फिर से आरंभ करें। दोस्तों, पूजा के बाद शंख बजाने की प्रथा भी शास्त्रों में बताई गई है। वो इसलिए क्योंकि माना जाता है कि शंख की ध्वनि बहुत ही पवित्र होती है और अगर घर में शंख बजाया जाए पूजा के बाद, या फिर अगर आप चाहें तो घंटी का प्रयोग कर सकते हैं और आप चाहें तो दोनों चीज़ों का इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि घंटी और शंख की ध्वनि से घर की नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है, जिससे घर में सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है और घर के सदस्यों के बीच प्रेम बढ़ता है, घर में तरक्की बढ़ने लगती है और आपके इनकम में यानी कि आपके आय में भी बढ़ोतरी होगी।
तो दोस्तों, ये थे कुछ आसान से टिप्स, इन्हें आप अपनाइए अपने जीवन में और खुद अपने जीवन में बड़ा फर्क महसूस कीजिए। साथ ही हमने आपको बताया कि कीर्तन और आरती में ताली क्यों बजाई जाती है। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमें फेसबुक पेज पर फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ रहे। फिर मुलाकात होगी जल्द ही। अलविदा दोस्तों, जय माता दी।